क्रोमाइट अयस्क क्रोमाइट और क्रोमियम का एक मात्र अयस्क क्रोमाइट है मैगनीज की तरह क्रोमियम का भी उप्योग लौव इस्पात में मिश्रन के लिए किया जाता है इसके उप्योग से उच्चताब सहने वाला इस्पात बनाया जाता है इस पात में क्रोमियम की थोड़ी मात्रा 3% मिलाने पर रेती, आरी, कुलहाडी और हथोड़े आधी बनाने के लिए कठोर इस पात बनता है। इस से थोड़ी अधिक मात्रा 12-15% मिलाने पर उश्मा सह घर्शन और संशारण सह इस पात बनता है। जिसका उपयोग रसोई घर के बरतन, छूरी काटा, मशीन की बेरिंग आधी बनाने में किया जाता है। क्रोमियम के साथ निकल मिलाने पर इस पात में भाप, जल, आद्र, वायू तथा अमलद्वारा होने वाले छरण को सहने की चमता आती है। क्रोमियम के साथ टंगस्टन, कोबाल्ट और मालिब डेबनम मिलाने से बहुत ही मजबूत इस पात तयार होता है, जिसे स्टेलाइट कहते हैं, जिससे उच्च वेग वाली मशीनों के पूर्जे बनाया जाते हैं। क्रोमियम का उपयोग उच्च तापवाली भठ्टियों में किया जाता है, इसका उपयोग रंग, चमडा और वस्त्रुद्योगों में भी किया जाता है। भारत में क्रोमियम का कुल अनुमानित भंडार 1 अप्रेल 2010 में 20.3 करोड टन आका गया है ओडिशा में भारत का क्रोमियम का सरवाधिक भंडार है ये विशेश कर सुकिंदा घाटी, कटक एवं जाजपूर जिले में पाया जाता है टंगस्टन आधुनिक धात्विक उद्योगों में मिश्रित इस्पात एलोई स्टील बनाने में टंगस्टन का विशेश महत्व है इसके उप्योग से इस्पात में मजबूती, कठोरता, घर्षन तथा धक्का सैने की चमता बढ़ जाती है टंगस्टन मिश्रित स्टील का उप्योग उच श्रेणी के काटने वाले उपकरण और पत्थर छिद्रक उपकरण बनाने में किया जाता है टंगस्टन, कोबाल्ट और क्रोमियम मिश्रित स्टेलाइट का प्रयोग कवच पट्टा, बंदू के, कवच अंतरवेधक आधी बनाने में किया जाता है विद्धूत उपकरण जैसे बल्ब तथा ट्यूप के फिलामेंट में भी टंगस्टन का उप्योग किया जाता है यह राजस्थान, पश्रिम बंगाल, महरास्ट और करनाटक में पाया जाता है तामबा, कौपर तामबा का उप्योग मानव प्राचीन काल से कर रहा है तामबे के साथ तीन मिश्रित करके कांस्य का निर्मान किया गया था तामबे के मिश्रण से पीतल भी बनाया जाता है जिसका उप्योग उपकरण सिक्क के आधी बनाने में किया जाता है 19. सदी में विद्धुत के अविश्कार के बाद तामबे का महत तो बहुत बढ़ गया क्योंकि यह ताप तथा बिजली का सुचालक है तथा रासानिक शरण का अवरोधक है इसी कारण आधे से अधिक तामबे का प्रयोग विद्धुत उद्ध्योग में किया जाता है तामबा मिश्रधातुओं का उप्योग टेलीफोन, रेडियो, रेल उपकरण, हवाई जहाज, जल जहाज, रफिजरेटर, घरेलु उप्योग की अन्य चीजें तथा युद्ध समागरी बनाने में किया जाता है देश के कई भागों में तामबे के खोज की जा रही है भारत में तामबा अयस्क का कुल अनुमानित भंडार एक अप्रेल 2010 में 155 करोल टन आका गया है फिर भी भारत में तामबा उत्पादन अपेक्षा कृत कम है और मांग की अधिकता के कारण इसका आयात होता है तामबे का अधिकान जमाव जारखंड, मध्यप्रदेश और राजस्थान राज्यों में है साथ ही इसके छोटे संचे, गुजरात, करनाटक, आंध्यप्रदेश, ओडिशा, उत्तरप्रदेश, सिक्किम, मेघाले, महराज्ट और पश्रिम मंगाल में भी पाए गये है देश का 37 प्रतिशत से अधिक भंडार जारखंड राज में है, मध्यप्रदेश के बालाघार जिले में इस्थित मलाजखंड तामबा की खान देश में प्रसिद्ध है सीसा सीसे का उप्योग वर्तमान समय में परिवहन, संचार और बिजली के उत्पादन में होता है यह भारी, नरम और लचीला होता है इसका सरवाधिक उप्योग विद्धुत उद्योग में संचालक बैटरी, स्टोरेज बैटरी तथा तार गढ़ने के लिए किया जाता है इसका कुल अनुमानित भंडार 1 अप्रेल 2010 में एक करोड टन आका गया है, राजस्थान में इसका सरवाधिक भंडार है